नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, apple ने iOS 17 के डेवलपर बीटा 1 को रिलीज़ कर दिया है और इसका पब्लिक बीटा जुलाई में रिलीज़ होगा। इस वीडियो में मैं बात करूंगा iOS 17 में आने वाले सारे मेजर Features और चेंजेस के बारे में। मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं TechnoAddictsIndia। अगर आप iOS 17 में आने वाले मेजर चेंजेस के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उससे रिलेटेड हमारा वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। iOS 17 हमें इन सभी आईफोन मॉडल्स में देखने को मिलेगा, यानी कि iPhone 8, 8 प्लस और iPhone 10 में हमें यहाँ पर iOS 17 अब देखने को नहीं मिलेगा। चलिए अब देखते हैं कि इस अपडेट में हमें क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। सबसे पहला चेंज यहाँ पर हमें वॉलपेपर वाले सेक्शन में देखने को मिलता है। अगर हम यहाँ पर अपने फ़ोन में सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर वॉलपेपर सेटिंग्स में जाते हैं और उसके बाद इस ऐड न्यू वॉलपेपर वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फीचर्ड वाले सेक्शन में यहाँ पर हमें ये ऑर्डर में चेंज देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड में iOS 16 में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें collection, astronomy, weather, colour, emoji और प्राइड के यहाँ पर सेक्शन देखने को मिलते हैं, जबकि राइट साइड में iOS 17 में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर collection, colour, weather, unity, astronomy और यूनिटी के यहाँ पर दोबारा से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें कुछ बग्स भी देखने को मिल रहे हैं, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ भी डिस्प्ले नहीं हो रहा है। इसी के साथ साथ यहाँ पर नीचे अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर जो ये सेक्शंस हैं इनमें भी हमें ऑर्डर में चेंज देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर वेदर एंड एस्ट्रोनॉमी के नीचे यहाँ पर हमें अब नया सेक्शन देखने को मिलता है कैलिडियोस्कोप का। ये कैलिडियोस्कोप वाला सेक्शन हमें यहाँ पर लेफ्ट साइड में iOS 16 में देखने को नहीं मिलता था। साथ ही नीचे यहाँ पर हमें यह सेक्शन देखने को मिलते हैं यूनिटी और प्राइड के, जबकि यहाँ पर हमें देखने को मिलता है इमोजी का, और उसके बाद हमें यहाँ पर यूनिटी का सेक्शन और प्राइड का सेक्शन देखने को मिलता है। और कलेक्शन वाले सेक्शन में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी भी हमें बग देखने को मिल रहा है और यहाँ पर कुछ भी डिस्प्ले नहीं हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर सबसे पहले वाले इस कलेक्शन वाले आइकन के ऊपर टैप करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें ये नया वॉलपेपर देखने को मिलता है iOS 17 से रिलेटेड। इस वॉलपेपर में अगर हम यहाँ पर नीचे इन थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें ये तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ऑटोमेटिक, लाइट और डार्क। यहाँ पर हम इन तीनों के हिसाब से अपने वॉलपेपर के अपीयरेंस को चेंज कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर लाइट को सिलेक्ट करता हूँ तो मेरा वॉलपेपर हल्का सा लाइट हो जाता है। साथ ही अगर मैं यहाँ पर डार्क को चूज़ करता हूँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये वॉलपेपर हल्का सा डार्क हो गया है। और अगर हम इसको ऑटोमेटिक पे रखते हैं तो ये अपना टाइम ऑफ डे के हिसाब से यहाँ पर अपीयरेंस को चेंज करता है। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी हमें बग देखने को मिल रहा है और यहाँ पर ये लाइट या डार्क सिलेक्ट करने के बाद भी यहाँ पर ये ऑटोमेटिक ही सिलेक्टेड आ रहा है। तो अभी यहाँ पर हमें इस वॉलपेपर वाले ऑप्शन में काफ़ी सारे बग्स देखने को मिल रहे हैं। साथ ही लॉक स्क्रीन में यहाँ पर हमें एक और चेंज देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर हम यहाँ पर अपने टाइम को सिलेक्ट करते हैं तो आप यहाँ पर राइट साइड में iOS 17 में देख सकते हैं कि यहाँ से अब हम यहाँ पर इस टाइम के फ़ॉन्ट साइज़ को भी चेंज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर लेफ्ट साइड में iOS 16 में आप देख सकते हैं कि ये फ़ॉन्ट साइज़ को चेंज करने का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलता था। तो ये भी एक चेंज यहाँ पर हमें iOS में देखने को मिलता है। नेक्स्ट चेंज यहाँ पर हमें देखने को मिलता है विजिट में। iOS 17 में अब हमें यहाँ पर इंटरेक्टिव विजिट्स देखने को मिलते हैं। आप राइट साइड में यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे यहाँ पर इस विजिट में यहाँ पर प्ले के ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, जबकि लेफ्ट साइड में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि म्यूजिक विजिट में हमें प्ले के ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहे थे। यहाँ पर मैं डायरेक्टली इन प्ले वाले बटन के ऊपर टैप करके अपने म्यूजिक को प्ले कर सकता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब मैं यहाँ पर प्ले पर टैप करता हूँ तो यहाँ पर हमारा ये म्यूजिक प्ले हो गया है। इसी तरीके से हम यहाँ पर बाकी विजिट्स में भी यहाँ पर इंटरेक्ट कर सकते हैं अब iOS 17 में। नेक्स्ट हमें एक नया मोड देखने को मिलता है जो कि है स्टैंड बाय। अगर हम अपने फ़ोन में सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नीचे यहाँ पर हमें ये स्टैंड बाय का ऑप्शन देखने को मिलता है। जब हम इस ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पर हमें ये स्टैंड बाय का ऑन ऑफ का टॉगल देखने को मिलता है और ये साथ ही ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। अगर मैं यहाँ पर अपने आईफोन 11 पर नजर डालूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर मैं सेटिंग में जाता हूँ तो यहाँ पर मुझे StandBy Mode में स्टैंड बाय का ऑप्शन देखने को मिलता है और नाइट मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है। क्योंकि यहाँ पर इस फोन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले अवेलेबल नहीं है तो वो ऑप्शन यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रहा है। साथ ही लेफ्ट साइड में अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो यहाँ पर मुझे नाइट मोड में यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, night mode on off toggle का और मोशन टू वेक का, जबकि आईफोन 11 में हमें सिर्फ नाइट मोड ऑन ऑफ का टॉगल देखने को मिल रहा है। StandBy Mode में जब हम अपने फ़ोन को यहाँ पर किसी स्टैंड के ऊपर रखते हैं और उसको चार्जिंग पे लगाते हैं तो इस तरीके से हमें StandBy Mode देखने को मिलता है। StandBy Mode में हमें यहाँ पर लेफ्ट साइड में अलग कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलती है और राइट साइड में अलग कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलती है। लेफ्ट साइड में हम इसको ऊपर नीचे स्वाइप करके इस तरीके से ऐसे चेंज कर सकते हैं और राइट साइड में भी हम ऊपर नीचे स्वाइप करके यहाँ पर कॉम्प्लिकेशंस को देख सकते हैं डिफरेंट तरीके से। और अगर हम यहाँ पर अपने स्क्रीन के ऊपर इस तरीके से राइट स्वाइप करते हैं तो हमें StandBy Mode के और ऑप्शंस भी देखने को मिलते हैं इस तरीके से। तो ये StandBy Mode भी हमें नया देखने को मिलता है iOS 17 में। नेक्स्ट यहाँ पर हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं लाइव एक्टिविटीज़ में। अगर मैं यहाँ पर अपने फ़ोन में यहाँ पर क्लॉक ऐप को ओपन करता हूँ और यहाँ पर टाइमर को ओपन करता हूँ और उसके बाद यहाँ पर किसी टाइमर को सेट कर देता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा टाइमर यहाँ पर चल रहा है। और अगर मैं यहाँ पर अपने लॉक स्क्रीन को अब ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों ही फ़ोन में यहाँ पर हमें टाइमर देखने को मिलता है। अब मैं दोबारा से जब अपनी क्लॉक ऐप पे जाता हूँ तो आप लेफ्ट साइड में iOS 16 में देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें टाइमर में और कोई टाइमर सेट करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है, जबकि राइट साइड में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें प्लस का ऑप्शन भी देखने को मिल रहा है, जिससे हम और टाइमर सेट कर सकते हैं या फिर हम पुराने किसी टाइमर को दोबारा से यहाँ पर सेट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर इस 10 मिनट के टाइमर को दोबारा से स्टार्ट कर देता हूँ तो अब हमें यहाँ पर दो टाइमर देखने को मिल रहे हैं। अब मैं यहाँ पर अब जब अपने लॉक स्क्रीन में जाता हूँ और उसके बाद इस टाइमर वाले आइकन के ऊपर यहाँ पर टैप करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मुझे लॉक स्क्रीन में लाइव एक्टिविटीज़ में अब दोनों टाइमर देखने को मिल रहे हैं, जबकि लेफ्ट साइड में iOS 16 में हमें सिर्फ एक ही टाइमर देखने को मिलता था। तो ये एक चेंज यहाँ पर हमें लाइव एक्टिविटीज़ से रिलेटेड देखने को मिलता है iOS 17 में। नेक्स्ट कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं मैसेजेस में। मैसेजेस में यहाँ पर अब हमें सर्च फिल्टर का नया ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें हम अब एक से ज़्यादा वर्ड से अपने मैसेजेस में यहाँ पर सर्च कर सकते हैं।
साथ ही अगर या हमारे पास मैसेज थ्रेड में कोई बड़ी कन्वर्सेशन हमें देखने को मिलती है तो उस बड़ी कन्वर्सेशन में हमें यहाँ पर ये एरो देखने को मिलेगा, जिस एरो के ऊपर टैप करके हम अपनी उस कन्वर्सेशन पर डायरेक्टली जा सकते हैं जो हमने लास्ट देखी थी। इसके अलावा अगर हम किसी मैसेज को रिप्लाई करना चाहते हैं तो हम उस मैसेज को सिंपली इस तरीके से राइट साइड में ड्रैग करके उस मैसेज का रिप्लाई कर सकते हैं। जबकि लेफ्ट साइड में iOS 16 में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैसेज को राइट साइड में ड्रैग करने का ऑप्शन हमें देखने को नहीं मिलता था। एक और चेंज आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर देखने को मिलता है नीचे। लेफ्ट साइड में मैसेजेस में हमें ये सारे ऑप्शन यहाँ पर नीचे देखने को मिलते हैं, जबकि राइट साइड में iOS 17 में ये सारे ऑप्शंस को अब यहाँ पर इस प्लस बटन के अंदर डाल दिया गया है। जब हम इस प्लस बटन के ऊपर टैप करते हैं तो अब हमें ये सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। और अगर हम यहाँ पर इस मोर वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो हम यहाँ पर बाकी के ऑप्शंस भी देख सकते हैं मैसेजेस से रिलेटेड। तो इन सारे बटन्स को यहाँ पर अब इस प्लस वाले बटन के अंदर मूव कर दिया गया है अब iOS 17 में। साथ ही अगर अब यहाँ पर अब प्लस वाले बटन के ऊपर यहाँ पर टैप करते हैं तो यहाँ पर हमें ये स्टिकर्स वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्टिकर का ऑप्शन हमें इस तरीके से देखने को मिलता था। जब हम स्टिकर वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर टैप करते हैं तो हमें यहाँ पर ये सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें यहाँ पर मेमोजीज़ का ऑप्शन देखने को मिलता है। मेमोजीज़ में भी यहाँ पर हमें कुछ नए मेमोजीज़ देखने को मिलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये तीन मेमोजीज़ आपको लेफ्ट साइड में iOS 16 में देखने को नहीं मिलते थे। तो ये तीन नए मेमोजीज़ हमें देखने को मिलते हैं iOS 17 में। साथ ही अगर मैं यहाँ पर इस वाले आइकन के ऊपर यहाँ पर टैप करता हूँ तो यहाँ से हम नए स्टिकर को भी यहाँ पर अपने क्रिएट कर सकते हैं iOS 17 में। अगर मैं इस न्यू स्टिकर वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर टैप करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी हमें बग देखने को मिल रहा है। यहाँ पर मेरे फ़ोटोज़ वाले ऑप्शन में ऑल में या फिर पीपल में अभी कोई भी फ़ोटो हमें शो नहीं हो रही है, जबकि मेरे कैमरा रोल में काफ़ी सारी फ़ोटोज़ अवेलेबल हैं। तो अभी एक बग हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अब आपको iOS 17 में अगर कोई ऑडियो मैसेज भेजता है तो वो ऑडियो मैसेज यहाँ पर ट्रांसक्राइब्ड फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा। अब देखना ये होगा दोस्तों कि ये ट्रांसक्राइब्ड वाला फीचर कितने अच्छे से काम करता है हिंदी बोलने वाले लोगों के लिए। इंग्लिश के लिए तो ये फीचर ठीक से काम करेगा, लेकिन हिंदी के लिए मुझे नहीं लगता है कि ये फीचर किसी खास यूज़ का होगा। इसके अलावा एक और हमें फीचर यहाँ पर देखने को मिलता है, और वो मिलता है अगर हम यहाँ पर इस प्लस बटन के ऊपर टैप करते हैं। जब हम इस प्लस बटन के ऊपर टैप करते हैं और यहाँ पर इस मोर वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं कि ये नया ऑप्शन हमें देखने को मिलता है चेक इन का। जब हम इस ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं तो हमें ये स्क्रीन देखने को मिलता है, जिसमें ये मेंशन किया गया है कि let your friend know you have arrived with check in. यहाँ पर इस फीचर की मदद से हम अपनी चेक इन इन्फॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं अपने किसी फ्रेंड को, उसको ये बताने के लिए कि अगर हम कहीं पे जा रहे हैं तो हम वहाँ पर ठीक से पहुँच गए हैं कि नहीं। अगर हम यहाँ पर इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिलता है कि iPhone will keep up with your progress. अगर आप अपने डेस्टिनेशन की तरफ नहीं जा रहे होंगे तो आपको यहाँ पर एक प्रॉम्प्ट देखने को मिलेगा और आपको 15 मिनट के अंदर उस प्रॉम्प्ट का रिस्पॉन्ड करना होगा।
अगर आप रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो आपने जिसके साथ ये चेक इन इन्फॉर्मेशन शेयर की है तो उसके पास एक नोटिफिकेशन जाएगा कि आप अपने डेस्टिनेशन की तरफ नहीं जा रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर दोबारा से इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर देता हूँ तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप कौन से डेटा को अपने फ्रेंड के साथ या फिर किसी रिलेटिव के साथ शेयर करना चाहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप लिमिटेड का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं या फुल का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, और उस ऑप्शन को चूज़ करने के बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेंशन्ड है कि your friend will be notified when you send the check in, when you arrive और when you are delayed and do not respond when prompted. तो इन तीनों ही केसेस में आपके फ्रेंड को यहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। और अब आप डायरेक्टली यहाँ पर इस सेंड अ चेक इन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके अपने फ्रेंड को अपनी चेक इन इन्फॉर्मेशन भेज सकते हैं। तो ये चेक इन का नया फीचर यहाँ पर iOS 17 में अब हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें कीबोर्ड से रिलेटेड देखने को मिलते हैं। यहाँ पर ऑटो करेक्ट फीचर अब पहले से मुकाबले थोड़ा बेटर तरीके से काम करता है। हालांकि आप यहाँ पर अभी देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑटो करेक्ट फीचर मेरे फ़ोन में iOS 17 में काम ही नहीं कर रहा है। यहाँ पर मुझे सजेशंस ही देखने को नहीं मिल रहे हैं अपने इस आईफोन में, जबकि लेफ्ट साइड में iOS 16 में यहाँ पर हमें सजेशंस भी देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर अब हमें यहाँ पर प्रिडिक्टिव टेक्स्ट फीचर भी देखने को मिलता है, जिसमें हमारा फ़ोन यहाँ पर वर्ड और सेंटेंस को प्रिडिक्ट करके हमें यहाँ पर प्रॉम्प्ट देगा, जैसे हमें यहाँ पर गूगल मेल वगैरह में देखने को मिलता है। इसके अलावा डिक्टेशन भी यहाँ पर iOS 16 के मुकाबले iOS 17 में अब थोड़ा बेटर तरीके से काम करती है, लेकिन अगेन डिक्टेशन यहाँ पर इंग्लिश में ही ठीक से काम करती है, हिंदी में डिक्टेशन इतना अच्छे से काम नहीं करती है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर डिक्टेशन का आइकन भी हल्का सा चेंज हमें देखने को मिल रहा है। लेफ्ट साइड में iOS 16 में यहाँ पर ये हल्का सा देखने को मिल रहा है, जबकि राइट साइड में iOS 17 में ये डार्क कलर का देखने को मिलता है। नेक्स्ट एक फीचर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है Contact Posters का। यहाँ पर जब हम अपने फ़ोन के आइकन के ऊपर टैप करते हैं और यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पर हमें ऊपर ये माई कार्ड का ऑप्शन देखने को मिलता है। जब हम इस माई कार्ड वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो आप देख सकते हैं कि iOS 16 में हमें माई कार्ड किस तरीके से देखने को मिलता है, जबकि राइट साइड में आपको माई कार्ड इस तरीके से देखने को मिलता है। यहाँ पर ये माई कार्ड वाले ऑप्शन में यहाँ पर चेंज देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ ये Contact Posters इस बात को दिखाता है कि जब आप किसी को फ़ोन करते हैं तो उस पर्सन के फ़ोन पे आपकी किस तरीके की पोस्टर यहाँ पर दिखनी चाहिए। आप यहाँ पर अपनी फ़ोटो को भी डाल सकते हैं या फिर अपने किसी इमोजीज को भी डाल सकते हैं। इसी के साथ साथ अब जब आपके पास कोई कॉल आता है तो आपको Live Voicemail का ये ऑप्शन देखने को मिलेगा अपने फ़ोन में। जब आप इस वॉइसमेल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देंगे तो आपको एक लाइव ट्रांसक्रिप्शन देखने को मिलेगा उस पर्सन की बातों का जो आपको कॉल कर रहा है। अगर आप उस ट्रांसक्रिप्शन को देख के अपनी कॉल को उठाना चाहते हैं तो आप उस कॉल को उठा सकते हैं, और अगर आप उस कॉल को इग्नोर करना चाहते हैं या काटना चाहते हैं तो उसको काट कर सकते हैं। तो ये लाइव ट्रांसक्रिप्शन का भी ऑप्शन अब हमें यहाँ पर iOS 17 में देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर फ़ोन ऐप को ओपन करते हैं और यहाँ पर रीसेंट कॉल वाले ऑप्शन में जाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हमें इंटरफेस में चेंज देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि iOS 16 के मुकाबले iOS का इंटरफेस थोड़ा सा डिफरेंट हमें देखने को मिलता है। और अगर हम यहाँ पर किसी बटन के ऊपर यहाँ पर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तो यहाँ पर हमें कार्ड में भी डिफरेंस नज़र आता है iOS 17 में। नेक्स्ट कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं फेस टाइम से रिलेटेड। फेस टाइम में अगर आपके पास कोई फेस टाइम कॉल आती है और आप उस कॉल को मिस कर देते हैं तो आपको अपने फ़ोन में ये मैसेज देखने को मिलेगा कि आप उस दूसरे पर्सन को के लिए यहाँ पर कोई वीडियो मैसेज या फिर कोई नॉर्मल वॉइस कॉल मैसेज भेजना चाहते हैं कि नहीं। ये ऑप्शन आपको फेस टाइम में पहले iOS 16 में देखने को नहीं मिलता था। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर फेस टाइम कॉल में होते हैं तो और उसके बाद यहाँ पर कोई जेस्चर करते हैं, जैसे अगर आप यहाँ पर थम्सअप का कोई जेस्चर करते हैं फेस टाइम कॉल में, तो यहाँ पर डिफरेंट एक्शंस ट्रिगर हो जाएंगे फेस टाइम कॉल में। ये भी एक नया फीचर यहाँ पर iOS 17 में ऐड किया गया है। नेक्स्ट एक चेंज यहाँ पर हमें देखने को मिलता है पासवर्ड से रिलेटेड। पासवर्ड में आप जानते ही हैं कि जब आपको कोई यहाँ पर कोड रिसीव होता है मैसेजेस में तो वो कोड आपका ऑटोमेटिकली फिल हो जाता है अगर वो कोड आपको कहीं डालना हो अपने फ़ोन में। अब यहाँ पर iOS 17 के बाद अगर आपको अपनी मेल में भी कोई यहाँ पर कोड रिसीव होगा तो वो कोड भी यहाँ पर आप, आप ऑटो फिल कर पाएंगे अपने फ़ोन में। इसके अलावा एक एडिशनल सेटिंग भी अब हमें यहाँ पर देखने को मिलती है अपने फ़ोन में। अगर हम अपने फ़ोन में यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन में जाते हैं और उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ पर आपको ऊपर ऑप्शन देखने को मिलता है पासवर्ड ऑप्शंस का। जब हम इसके ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पर हमें ये नया ऑप्शन देखने को मिलता है क्लीन अप ऑटोमेटिकली का। जब आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देंगे तो आपकी मेल में और मैसेजेस में आने वाले वेरिफिकेशन कोड ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएंगे ऑटोफिल होने के बाद। तो ये एक अच्छा फीचर यहाँ पर पासवर्ड में ऐड किया गया है iOS 17 में। एक और चेंज यहाँ पर हमें पासवर्ड से रिलेटेड ही देखने को मिलता है। जब हम अपने पासवर्ड वाले ऑप्शन में वापस जाते हैं और यहाँ पर ऊपर इस प्लस वाले आइकन के ऊपर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें अब ऑप्शन देखने को मिलता है न्यू पासवर्ड का और न्यू शेयर्ड ग्रुप का। यहाँ पर अब हम iOS 17 में एक नया शेयर्ड ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं जिसमें हम अपने उस ग्रुप के मेंबर्स के साथ इजीली पासवर्ड्स को शेयर कर सकते हैं। ये ऑप्शन भी हमें iOS 16 में देखने को नहीं मिलता था। नेक्स्ट एक फीचर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है NameDrop. इस NameDrop फीचर में जब आप अपने फ़ोन को किसी दूसरे आईफोन के नज़दीक लाते हैं तो आपका कॉन्टैक्ट कार्ड ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाता है उस फ़ोन में। तो आप अपने कॉन्टैक्ट्स को बड़ी आसानी से किसी भी पर्सन के साथ यहाँ पर इस फीचर की मदद से अब ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इस फीचर को आप अपने आईफोन में और एप्पल वॉच सीरीज 6 और उसके बाद के मॉडल में यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। हालांकि एप्पल वॉचेज में ये फीचर अभी हमें बाद में देखने को मिलेगा। इसी के साथ साथ आप एयर ड्रॉप की मदद से यहाँ पर कंटेंट को भी अपने फ़ोन को नज़दीक लाके बड़ी आसानी से एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आप शेयर प्ले फीचर को भी इसी तरीके से आप बड़ी आसानी से यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट एक फीचर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कम्युनिकेशन सेफ्टी से रिलेटेड। अगर हम अपने फ़ोन में यहाँ पर सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर स्क्रीन टाइम सेटिंग में जाते हैं तो स्क्रीन टाइम सेटिंग में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें कम्युनिकेशन में यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, कम्युनिकेशन लिमिट का और कम्युनिकेशन सेफ्टी का। जबकि लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपको ये कम्युनिकेशन का कोई सेक्शन देखने को नहीं मिलता है। कम्युनिकेशन लिमिट का ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। जबकि नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं कम्युनिकेशन सेफ्टी का जो ये ऑप्शन है ये हमें लेफ्ट साइड में iOS में देखने को नहीं मिलता है। जब हम इस कम्युनिकेशन सेफ्टी वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर टैप करते हैं तो हमारे को ये ऑप्शन देखने को मिलता है चेक फॉर सेंसिटिव फोटोज़ का। जब हम इस ऑप्शन को यहाँ पर इनेबल कर देंगे तो उसके बाद अगर हमें मैसेजेस में कोई सेंसिटिव फोटोज़ रिसीव होती है तो हमें मैसेज देखने को मिलेगा कि ये एक सेंसिटिव फोटो है। तो ये कम्युनिकेशन सेफ्टी का एक अच्छा फीचर यहाँ पर अब iOS 17 में फाइनली ऐड कर दिया गया है, जिसकी वेट हम काफ़ी टाइम से कर रहे थे। नेक्स्ट कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं म्यूजिक ऐप में। म्यूज़िक ऐप में आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पर ये नाउ प्लेइंग वाला जो ये टैब है, ये टैब हमें यहाँ पर हल्का सा चेंज देखने को मिलता है iOS 17 में। लेफ्ट साइड में iOS 16 में ये टैब इस तरीके से देखने को मिलता था, जबकि राइट साइड में यहाँ पर इस तरीके से ये थोड़ा सर्कुलर देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पर इस सॉन्ग वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर टैप करता हूँ तो आप यहाँ पर राइट साइड में iOS 17 में देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें ये लॉसलेस का आइकन देखने को मिलता है, जबकि लेफ्ट साइड में ये आइकन हमें देखने को नहीं मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर म्यूजिक सेटिंग में जाते हैं तो आप राइट साइड में यहाँ पर iOS 17 में देख सकते हैं कि जैसे ही मैं यहाँ पर म्यूज़िक की सेटिंग के ऊपर टैप कर रहा हूँ तो मेरी ये ऐप यहाँ पर क्रैश हो जा रही है। तो ये एक बग हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों iOS 17 में हमें म्यूज़िक सेटिंग में अब नया ऑप्शन देखने को मिल रहा है क्रॉस फेड का। ये क्रॉस फेड का ऑप्शन यहाँ पर लेफ्ट साइड में iOS 16 में देखने को नहीं मिलता था। अगर मैं यहाँ पर सेटिंग में दोबारा एक बार ट्राई करूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर मैं म्यूजिक पे टैप कर रहा हूँ तो मेरी ऐप यहाँ पर बार बार क्रैश हो जा रही है। तो अभी हमें यहाँ पर iOS 17 में काफ़ी सारे बग्स देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा एक चेंज हमें यहाँ पर देखने को मिलता है सीरी में। apple का कहना है कि उसने सीरी में एक चेंज किया है और अब हमें यहाँ पर हे सीरी बोलने की जगह सिर्फ सीरी बोलना होगा अपने फ़ोन में। हालांकि आप मेरे इस iPhone 14 Pro Max में देख सकते हैं कि iOS 17 होने के बाद भी मुझे अभी भी यहाँ पर हे सीरी का ही ऑप्शन देखने को मिल रहा है और यही ऑप्शन हमें iOS 16 में भी देखने को मिल रहा था। तो लगता है कि apple ने अभी इंडिया में ये चेंज नहीं किया है सीरी से रिलेटेड। इसके अलावा apple ने यहाँ पर एक और ऐप को अनाउंस किया है iOS 17 के साथ, जो कि है Journal. इस Journal App में आप अपनी डेली एक्टिविटीज़ का जर्नल बना सकते हैं और यहाँ पर अपनी मेमोरीज़ को आसानी से अपने इस Journal App में डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको अपनी मेमोरीज से रिलेटेड डिफरेंट सजेशंस देखने को मिलेंगे अपनी Journal App में जर्नल एंट्री क्रिएट करने के लिए। हालांकि ये Journal App जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी अवेलेबल नहीं है और यहाँ पर मेंशनड है कि कमिंग लेटर दिस ईयर। तो ये Journal App अभी हमें बाद में देखने को मिलेगी iOS 17 में। नेक्स्ट कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं हेल्थ ऐप में। हेल्थ ऐप के इंटरफेस में हल्के से हमें यहाँ पर चेंज देखने को मिलते हैं iOS 16 से iOS 17 में। इसके अलावा अब हमें यहाँ पर मेंटल हेल्थ से रिलेटेड एक ये नया ऑप्शन भी देखने को मिलता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि logging your emotions and mood, get started. यहाँ पर अगर मैं इस गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे डालता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें एक क्वेश्चन पूछता है हमारे मूड से रिलेटेड कि how are you feeling right now. तो इसमें यहाँ पर हमें डिफरेंट सेट ऑफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमारे मूड से रिलेटेड। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि how are you feeling right now. यहाँ पर आप वेरी अनप्लेजेंट, न्यूट्रल और वेरी प्लेजेंट के बीच में से कुछ भी चूज़ कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर वेरी प्लेजेंट वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेते हैं और नेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पर एंटर करना है कि what best describe this feeling. यहाँ पर चलिए हम चूज़ कर लेते हैं हैप्पी, काम, पीसफुल और ग्रेटफुल, और उसके बाद नेक्स्ट को चूज़ कर लेते हैं।
अभी हमें ये क्वेश्चन पूछ रहा है what's having the biggest impact on you. इसमें हम यहाँ पर हेल्थ और फैमिली डाल देते हैं और यहाँ पर डन पे टैप कर देते हैं। अब हमें ये पूछ रहा है कि would you like reminder to log, यहाँ पर हम इसको स्किप कर देते हैं। तो अब हमने यहाँ पर अपने इमोशंस और मूड से रिलेटेड यहाँ पर एंट्री कर दी है। अगर मैं यहाँ पर अब ब्राउज वाले ऑप्शन में जाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेडिकेशन के नीचे यहाँ पर माइंडफुलनेस का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसको चेंज करके आप यहाँ पर मेंटल वेलबींग कर दिया गया है। अगर मैं इस ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर टैप करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें मेंटल वेलबींग से रिलेटेड यहाँ पर डिफरेंट इन्फॉर्मेशन अब देखने को मिल रही है हेल्थ ऐप में। ये मेंटल वेलबींग का सेक्शन हमें नया देखने को मिलता है अब हेल्थ ऐप में। साथ ही हमें हेल्थ से रिलेटेड एक और सेटिंग यहाँ पर देखने को मिलती है स्क्रीन टाइम में। अगर हम यहाँ पर सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर स्क्रीन टाइम सेटिंग्स में जाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ऊपर हमें ऑप्शन देखने को मिलता है स्क्रीन डिस्टेंस का। ये स्क्रीन डिस्टेंस का ऑप्शन यहाँ पर हमारे बच्चों के लिए और हमारे लिए आई स्ट्रेन को रिड्यूस करने के लिए यहाँ पर दिया गया है। अगर हम इस ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेंशन किया गया है कि to help reduce eye strain and the risk of myopia in children, screen distance will alert you when you hold iPhone और iPad with Face ID too close for an extended period of time. तो यहाँ पर अगर मैं इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर देता हूँ तो यहाँ पर ये बता रहा है कि स्क्रीन डिस्टेंस वाला ये फीचर कैसे काम करता है। यहाँ पर ये व्यूइंग डिस्टेंस, स्क्रीन शील्ड और पोजीशन गाइड को यहाँ पर देखता है। अब हम यहाँ पर अगर इस टर्न ऑन स्क्रीन डिस्टेंस वाले ऑप्शन को यहाँ पर चूज़ कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्क्रीन डिस्टेंस वाला ये ऑप्शन यहाँ पर इनेबल हो गया है। तो ये भी एक अच्छा फीचर यहाँ पर ऐड किया गया है iOS 17 में हमारी आई हेल्थ से रिलेटेड। नेक्स्ट कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं सफारी से रिलेटेड। अगर हम यहाँ पर सेटिंग में सफारी सेटिंग में जाते हैं तो सफारी सेटिंग में हमें यहाँ पर नीचे ऑप्शन देखने को मिलता है प्रोफाइल्स का। अगर आप यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखें तो आपको iOS 16 में ये प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। अगर यहाँ पर हम न्यू प्रोफाइल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करता हूँ तो यहाँ से हम डिफरेंट प्रोफाइल्स को क्रिएट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर पहले कुछ प्रोफाइल को क्रिएट कर लेते हैं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर दो प्रोफाइल क्रिएट कर दिए हैं, होम और वर्क की। अब हम अगर अपने फ़ोन में यहाँ पर सफारी को ओपन करते हैं और उसके बाद यहाँ पर इस आइकन के ऊपर टैप करते हैं तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन देखने को मिलते हैं private, five tab, Apple website और टेस्ट के। अगर मैं यहाँ पर इस आइकन के ऊपर यहाँ पर टैप करता हूँ तो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें प्रोफाइल सिलेक्ट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ से हम मैं अपनी किसी भी प्रोफाइल को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पर होम वाली प्रोफाइल को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब होम प्रोफाइल में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे को यहाँ पर ये वेब पेज देखने को मिलता है। अगर मैं यहाँ पर वर्क प्रोफाइल को सिलेक्ट करता हूँ तो वर्क प्रोफाइल में हमें डिफरेंट वेब पेज देखने को मिलेंगे। और अगर हम यहाँ पर नो प्रोफाइल सिलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर हमारा पुराना वाला स्क्रीन यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर हमें ये प्राइवेट टैब का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्राइवेट ब्राउजिंग is locked का यहाँ पर हमें ऑप्शन देखने को मिलता है। ये प्राइवेट ब्राउज वाला ऑप्शन हमें यहाँ पर लेफ्ट साइड में iOS 16 में भी देखने को मिलता था। अगर हम यहाँ पर इस टैब वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें ये प्राइवेट का ऑप्शन देखने को मिलता है। जब हम यहाँ पर इसके ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर प्राइवेट ब्राउजिंग मोड एक्टिवेट हो गया है, लेकिन यहाँ पर प्राइवेट ब्राउजिंग मोड यहाँ पर लॉक नहीं है।
जबकि राइट साइड में आप देख सकते हैं कि प्राइवेट ब्राउजिंग यहाँ पर लॉक है। तो iOS 17 में इसको लॉक कर दिया गया है और अब इसको हम सिर्फ अपने फेस आईडी या फिर पासकोड से ही ओपन कर सकते हैं। अगर मैं इस अनलॉक वाले ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ तो ये हमसे हमारा फेस आईडी मांगेगा और फेस आईडी डालने के बाद ही ये प्राइवेट ब्राउजिंग यहाँ पर एक्टिवेट होगी। तो ये कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें सफारी से रिलेटेड देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर सेटिंग के मेन्यूज़ में भी यहाँ पर हमें कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं। अगर हम यहाँ पर अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करते हैं और ऊपर यहाँ पर सेटिंग्स में जाते हैं तो लेफ्ट साइड में iOS 16 में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें मोबाइल डेटा ऑप्शन देखने को मिलता है, जबकि राइट साइड में इसको चेंज करके मोबाइल सर्विस कर दिया गया है। इसी के साथ साथ अगर हम यहाँ पर नीचे जाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें होम स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलता है, जबकि राइट साइड में इसको चेंज करके home screen and app library कर दिया गया है। तो ये सेटिंग के मेन्यू में भी हल्के फुल्के नेमिंग चेंजेस हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा फ़ोटोज़ ऐप में भी हमें कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पर फ़ोटोज़ ऐप में अगर हम यहाँ पर एल्बम में जाते हैं तो एल्बम में यहाँ पर लोगों की एल्बम की एक्यूरेसी को थोड़ा और बढ़ा दिया गया है और साथ में यहाँ पर हमें पेट से रिलेटेड एल्बम भी अब देखने को मिलती है iOS 17 में, जो कि iOS 16 में हमें देखने को नहीं मिलती थी। कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं रिमाइंडर्स में। रिमाइंडर्स में अगर हम यहाँ पर अपनी किसी लिस्ट को ओपन करते हैं और उसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर ऊपर देख सकते हैं iOS 17 में कि यहाँ पर हमें व्यू एस कॉलम का ये ऑप्शन देखने को मिलता है, जबकि ये ऑप्शन हमें लेफ्ट साइड में iOS 16 में देखने को नहीं मिल रहा था। इसके अलावा यहाँ पर हमें नीचे ये ऑप्शन देखने को मिलता है मैनेज सेक्शन का। ये मैनेज सेक्शन वाला ऑप्शन भी हमें यहाँ पर लेफ्ट साइड में देखने को नहीं मिल रहा है। इस ऑप्शन के ऊपर अगर हम यहाँ पर टैप करते हैं तो यहाँ पर हम सेक्शन को ऐड कर सकते हैं और डिफरेंट सेक्शन को यहाँ पर एडिट भी कर सकते हैं। अगर हम यहाँ पर इस ऐड सेक्शन वाले ऑप्शन में जाते हैं तो यहाँ से हम अपना नया सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं इस बाइंग लिस्ट का। तो ये कुछ चेंजेस यहाँ पर हमें रिमाइंडर्स में देखने को मिलते हैं iOS 17 में। नेक्स्ट चेंज यहाँ पर हमें देखने को मिलता है फिटनेस ऐप में। फिटनेस ऐप में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि शेयरिंग का आइकन सबसे पहले यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। लेफ्ट साइड में iOS 16 में आइकन कुछ इस तरीके से देखने को मिलता था, जबकि राइट साइड में इस आइकन को इस तरीके से कर दिया गया है। अगर हम इस ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर पूरे इंटरफेस को थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। तो दोस्तों ये थे वो कुछ चेंजेस जो यहाँ पर हमें iOS 17 में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा भी, भी यहाँ पर कुछ और छोटे मोटे चेंजेस हमें iOS 17 में देखने को मिलते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।